हेलो स्टूडेंट्स, अपने इस लेक्चर में मैं आपको बात करने वाला हूं Trigonometric Ratio की। वैसे तो Trigonometric Ratio टेंथ में पढ़ लेते हैं हम, लेकिन टेंथ में इस बार पढ़े ही नहीं है, कितना पढ़े हैं कितना नहीं पढ़े पता ही नहीं है। तो Trigonometric Ratio की हम बात करते हैं। Trigonometry में मैं आपको आज Trigonometry के जो MAIN किरदार हैं, MAIN हीरो हैं, उनसे मिलाने वाला हूं। तो भाई Trigonometry में तीन तो हैं MAIN हीरो और तीन है उनकी हीरोइन। सही बात, वे तीन तो हैं MAIN हीरो और तीन उनकी हीरोइन है। जो तीन हीरो हैं वो कौन हैं? Sine theta, cos theta, tan theta. क्या क्या है? Sine theta, cos theta, tan theta. ठीक, और उनकी जो हीरोइन है, साइन की हीरोइन कौन है? Cosec theta. कॉस की हीरोइन कौन है? सेक थीटा, है ना। और टेन की हीरोइन कौन है? Cot theta. सही। तो हम इन छह जनों के बारे में काफी कुछ यहाँ पे सीखने वाले हैं। तो पहले जो मैं Trigonometric Ratio की जो बात करूंगा वो Acute Angle के लिए करूंगा। क्या सिर्फ Acute Angle, मतलब जो थीटा है वो थीटा हमारे पास जीरो से 90 डिग्री के बीच में है, कि angle lie between zero to 90 degree. कि जीरो से 90 डिग्री की बात करेंगे, बाकी बात बाद में अगले लेक्चर में। अब जैसे मैंने आपको बताया sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta, cosec theta याद होने चाहिए फटाफट, रिदम में आने चाहिए, रिदम में, एकदम रिदम में आने चाहिए। अब यहाँ पे जो Acute Angle के लिए हम जो डिफाइन करते हैं इनको राइट एंगल ट्रायंगल से निकालते हैं कि जैसे ये हमारे पास एक राइट एंगल ट्रायंगल है कि this one is a right angle triangle. अभी जो राइट एंगल ट्रायंगल है इसमें लेट से ये एंगल है हमारे पास थीटा, ठीक है। अब राइट एंगल ट्रायंगल में ये तो होता है हमारे पास परपेंडिकुलर, ये तो हमारे पास क्या होता है परपेंडिकुलर, थीटा के सामने वाला, ये क्या होता है बेस, और ये क्या होता है hypotenuse. Perpendicular, base and hypotenuse, ये तीन चीजें हमारे पास यहाँ पे राइट एंगल ट्रायंगल में होती हैं। अब यहाँ पे राइट एंगल ट्रायंगल में परपेंडिकुलर, बेस, हाइपोटेनियस ये होती हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं व्हाट इज साइन थीटा, कि भाई साइन थीटा क्या होता है, व्हाट इज साइन थीटा। तो साइन थीटा होता है perpendicular upon base, sorry perpendicular upon hypotenuse, sorry sine theta क्या होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, कि sine theta is what perpendicular upon hypotenuse, this is what sine theta. कि साइन थीटा क्या हो गया परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। साइन के वैसे पूरा नाम होता है, साइन तो शॉर्ट फॉर्म होती है, है ना, हम इसका पूरा नाम होता है sine, S I N E, sine.
ठीक है, लेकिन शॉर्ट फॉर्म हम ये लिखते हैं साइन थीटा। दूसरा है हमारे पास कोसाइन। कोसाइन का भी पूरा नाम होता है कोसाइन, ये पूरा नाम होता है, लेकिन इतना बड़ा कौन लिखेगा, हम इसे शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे। शॉर्ट फॉर्म क्या है हमारे पास इसकी, कॉस थीटा। तो कॉस थीटा होता है बेस अपॉन हाइपोटेनियस। क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस। तो बेस अपॉन हाइपोटेनियस ये हमारे पास क्या हो गया, कॉस थीटा। ठीक बात। उसके बाद आता है tan theta. Tan theta, tan theta क्या होता है, perpendicular upon base, perpendicular upon base. तो ये हमारे पास तीन हीरो हैं और उनकी बातें हैं कि वो हमारे पास कैसे आए, कि भाई साइन थीटा क्या है, कॉस थीटा क्या है, टेन थीटा क्या है। ठीक बात। अब साइन थीटा कॉस थीटा क्या है, टेन थीटा क्या है, इनकी जो हीरोइन है वो इनकी रेसिप्रोकल होती है। हीरोइन हमेशा हीरो के उल्टी जाती है। हीरो कहेगा ये काम कर, हीरोइन कहेगी उल्टा कर, है ना, होता है नहीं होता। जब लड़का कहेगा ये काम कर, लड़की कहेगी नहीं उल्टा करो। पति कहेगा ये काम कर, बीवी कहेगी नहीं उल्टा काम करो, होता है नहीं होता। तो हीरोइन हीरो के हमेशा क्या होती है, रेसिप्रोकल होती है। तो इसका रेसिप्रोकल कोसेक थीटा, भाई साइन का रेसिप्रोकल, साइन की हीरोइन क्या है, कोसेक थीटा। तो कोसेक थीटा इसका रेसिप्रोकल है साइन थीटा का, तो वो क्या होगा हमारे पास, हाइपोटेनियस अपॉन परपेंडिकुलर, कि this will be cosec theta, cosecant theta. तो हाइपोटेनियस अपॉन परपेंडिकुलर। कॉस का उल्टा होता है, रेसिप्रोकल होता है सीकेंट, क्या बोलते हैं, secant, S E C N T, secant. लेकिन शॉर्ट फॉर्म हम क्या लिखते हैं, सेक थीटा, सेक थीटा। तो सेक थीटा हमारे पास क्या होगा, हाइपोटेनियस अपॉन बेस, कि this is what hypotenuse upon base. अच्छा, टेन का नाम होता है हमारे पास टेंजेंट और कोट का नाम होता है कोटेंजेंट, ठीक है। तो इसको बोलते हैं कॉट थीटा, कि this will be cot theta base upon perpendicular, कि हमारे पास क्या होता है, this one is base upon perpendicular. तो ये हमारे पास तीन हीरो हैं और ये तीन उनकी हीरोइन है। तो ये sine theta, cos theta, tan theta, sine का उल्टा कोसेक थीटा, कॉस का उल्टा सेक थीटा, टेन का उल्टा कॉट थीटा, ठीक है। इसको टेंथ में अलग अलग तरीके से याद कराया जाता है, जैसे इसे ऐसे P अपॉन एच, इसे B अपॉन एच और इसे क्या होता है P अपॉन B, है ना। पंडित बद्री प्रसाद हरि हरि बोल, हाँ है ना, पंडित बद्री प्रसाद हरी हरी बोल। ये हो गया साइन, ये हो गया कॉस, ये हो गया टेन। इस तरह से याद कराते हैं, कराते नहीं कराते? तो आप भी इसी तरह से याद कर लो कि भाई हमारे पास ये क्या क्या चीज़ें हैं। ठीक बात। तो sine theta, cos theta, tan theta ये हमें याद होने चाहिए। अब देखो यहाँ पे जैसे ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, राइट एंगल ट्रायंगल में एक हमारे पास होती है पाइथागोरस थ्योरम। क्या होती है? Pythagoras theorem. P square plus B square is equal to H square. क्या होता है? P square plus B square is equal to H square. होता है नहीं होता? हाँ या ना? अगर हम यहाँ पे एच स्क्वायर से डिवाइड कर दें तो P upon P square upon H square plus B square upon H square is equal to one आ जाएगा। इसी से ही मिलती है अपनी Trigonometry की पहली आइडेंटिटी या Trigonometry का पहला फार्मूला। और वो पहला फार्मूला क्या है? P upon H that is sine theta. तो ये हो गया बेटा जी साइन स्क्वायर थीटा प्लस ये हो गया क्या, cos square theta is equal to one. So this one is our first formula, sine square theta plus cos square theta is equal to one. ये वन होता है कि sine square theta plus cos square theta कितना होता है, वन। दूसरा फार्मूला, दूसरा, अब यहाँ पे जैसे मैंने एच स्क्वायर से डिवाइड किया है, अगर इसको मैं, इसको मैं, इसको, इसको मैं कॉस स्क्वायर थीटा से डिवाइड कर दूं, किससे? कॉस स्क्वायर थीटा से। कॉस स्क्वायर थीटा से डिवाइड कर दूं, या फिर ऐसा करो कॉस स्क्वायर थीटा से डिवाइड करने की बजाय इस वाले को, ये जो हमारे पास है, इसको बी स्क्वायर से डिवाइड कर दो। किससे? बी स्क्वायर से। बी स्क्वायर से डिवाइड करोगे तो P square upon B square plus one is equal to H square upon B square. सही बात। परपेंडिकुलर अपॉन बेस क्या है? टेन थीटा, तो ये हो गया क्या? टेन स्क्वायर थीटा। तो ये हो गया अपने पास tan square theta plus one. Hypotenuse upon base, hypotenuse upon base क्या है? सेक थीटा। तो ये क्या हो गया? सेक स्क्वायर थीटा, कि this will be what? Sec square theta. So this one is another identity कि one plus tan square theta is equal to what? Sec square theta. अब जैसे मैंने बी स्क्वायर से डिवाइड किया है, वैसे एक बार पी स्क्वायर से डिवाइड कर दो। पी स्क्वायर से डिवाइड करेंगे, यहाँ मिलेगा one plus cot square theta, तो one plus cot square theta is equal to cosec square theta. तो ये हमारे पास आ गया तीसरा फार्मूला।
तो तीन फॉर्मूले हमारे पास आ चुके हैं, sine square theta plus cos square theta one, tan square theta plus one is equal to sec square theta और one plus cot square theta is what, cosec square theta. ये तीनों फॉर्मूले आपको याद भी हैं यार, ऐसा नहीं है कि आपको याद नहीं है। किसी बच्चे ने Trigonometry का टी भी सीखा है अगर, तो उसे ये तीनों फॉर्मूले याद होते हैं, हाँ या ना? अगर मैं गलत बोल रहा हूँ तो बता देना कमेंट में कि अगर ऐसा नहीं है तो बता देना कि सर हमें तो याद नहीं थे। तो भैया ये हमारे पास तीन हीरो और ये हमारे पास उनकी तीन हीरोइन, ठीक है। तो हीरो हीरोइन दोनों हमें मिल चुके हैं। अब हीरो हीरोइन की थोड़ी वैल्यूज़ देख लेते हैं कुछ, कि भाई कुछ वैल्यूज़ स्टैंडर्ड वैल्यूज़ होती हैं जो हमें देखनी चाहिए, जो हमें याद रखनी चाहिए कि भाई हमारे पास क्या-क्या वैल्यू होती है, ठीक है। जैसे Acute Angle की मैं बात कर रहा हूँ अभी, तो जीरो डिग्री पे देख लेंगे, है ना, जीरो डिग्री पे देख लेंगे, थर्टी डिग्री देख लेंगे, फोर्टी फाइव डिग्री देख लेंगे, सिक्सटी डिग्री देख लेंगे और नाइन्टी डिग्री देख लेंगे। चलो ये हम पाँच छः वैल्यू यहाँ पे देख लेते हैं, ठीक है। अब इन पे टेबल बना लेते हैं हमें कि भाई टेबल बना लेते हैं। ये हमारे पास क्या हो गई टेबल। आप भी टेबल बना लेना। जैसे ये हो गया थीटा, तो ये हो गई साइन थीटा की वैल्यू, ठीक, फिर ये हो जाएगी अपनी कॉस थीटा की वैल्यू, ठीक, और फिर ये हो जाएगी अपनी टेन थीटा की वैल्यू। हीरो की वैल्यू पता है, हीरो का उल्टा कर दो, हीरो आ जाएगी, सही बात। चलो तो zero degree sine zero degree zero, sine thirty degree one by two, sine forty five degree one by root two, sine sixty degree root three by two और साइन नाइन्टी डिग्री वन। हमें वैल्यू याद रखनी है, zero, one by two, one by root two, root three by two, one. Cos zero degree one, ठीक, कॉस जीरो डिग्री कितना होता है one, cos thirty degree root three upon two, cos forty five degree one by root two, ठीक है, अच्छा सिक्सटी डिग्री वन बाई टू और नाइन्टी डिग्री जीरो, ठीक बात। तो साइन थीटा कॉस थीटा आ गया। अब देखो साइन थीटा था परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, ये था भाई, ये था अपने पास क्या परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, ये क्या था बेस अपॉन हाइपोटेनियस। तो टेन थीटा क्या था परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो हम ये भी बोल सकते हैं tan theta is nothing but sine theta upon cos theta. भाई tan theta is nothing but sine theta upon cos theta. अब यहाँ पे जीरो अपॉन वन करोगे तो बच्चा जी क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा।
One by two upon root three by two करोगे तो वन बाय रूट थ्री आ जाएगा जी, ठीक बात। One by root two upon one by root two करोगे वन आ जाएगा, ठीक बात। और root three by two upon one by two करोगे रूट थ्री आ जाएगा, ठीक है। और वन अपॉन जीरो करोगे, जीरो जैसे ही नीचे आएगा तो वो हमारे पास क्या होता है, नॉट डिफाइन। तो ये हमारे पास यहाँ पे नॉट डिफाइन। रेसिप्रोकल में जैसे ही जीरो आएगा, इसे इन्फिनिटिव या माइनस इन्फिनिटिव नहीं लिखते, ध्यान रखना। टेन नाइन्टी डिग्री को हम क्या बोलते हैं, नॉट डिफाइन। बहुत लोग ये गलती करते हैं कि टेन पाई बाई टू या tan ninety degree infinity जी माइनस इन्फिनिटी जी, नहीं नहीं नहीं, tan ninety degree is not define. ये ऐसा एंगल है जिसपे टेन अपना डिफाइन नहीं होता है। तो ये बेसिक Trigonometry, आज टेंथ वाली Trigonometry पढ़ा रहा हूँ भाई मैं, है ना, कि टेंथ वाली Trigonometry है, sine theta cos theta tan theta. Tenth में ना पढ़ी हो तो एक बार यहाँ देख लेना, अच्छी तरह रिवीजन हो जाएगा, अच्छी तरह याद हो जाएगी, अच्छी तरह मस्त मजे आ जाएंगे, ठीक भाई। सब कुछ sine theta cos theta tan theta सब ये हमारे पास आ जाएगा। चलिए, तो ये हमारे पास बच्चों हीरो हीरोइन का इंट्रोडक्शन था, उनकी वैल्यू थी, उनमें रिलेशन था कि उनमें क्या-क्या रिलेशन है। तो तीन आइडेंटिटी हम पढ़ चुके हैं। अब उन तीन आइडेंटिटी पे कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं भाई, एक दो क्वेश्चन कर लेते हैं कि भाई उनकी वैल्यू क्या आएगी क्या नहीं आएगी, कुछ प्रूव करने वाले कुछ ऐसे है ना। जैसे यहाँ पे पहला क्वेश्चन हमारे पास कर लेते हैं कि इसकी वैल्यू बताना, one minus cos square theta, one minus cos square theta into one plus cot square theta, ठीक है, कि इसकी वैल्यू क्या होगी, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है हमारे पास, सेकंड प्रॉब्लम इज, हमें इसकी वैल्यू बताना, one upon one plus sine square theta plus one upon one plus cosec square theta, कि भाई इसकी वैल्यू क्या होगी। थीटा अपने पास Acute Angle है, theta is an acute angle, zero से उसके बीच में है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री में प्रूव दैट, ये प्रूव करने वाला क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री प्रूव दैट में है, हमें प्रूव करना है sec theta plus cosec theta, ठीक है। तो sec theta plus cosec theta into sine theta plus cos theta, that should equal to sec theta cosec theta plus two, कि भाई इसको हमें प्रूव करना है कि इसकी वैल्यू हमारे पास क्या आएगी, what should be the value of this, ठीक है जी। इसकी वैल्यू हमारे पास क्या आएगी, एक और कर लेते हैं, fourth, one plus sine alpha upon one plus cos alpha, है ना, into one plus sec alpha upon one plus cosec alpha, ठीक। इसको हमें प्रूव करना है कि this is equal to tan alpha, कि ये चीज़ हमारे पास किसके बराबर है, टेन अल्फा के इक्वल है, कि this is what equal to tan alpha, ये टेन अल्फा के इक्वल है, ठीक बात। चलिए, तो ये हमारे पास बच्चों बातें हैं कि भाई क्या-क्या हमें करना है। इन चार क्वेश्चंस को करते हैं, बाकी का आगे तो खूब सारे क्वेश्चंस हमारे पास आने ही वाले हैं, ऐसा नहीं है कि आगे क्वेश्चंस की कमी रहेगी, खूब सारे क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। चलिए इन क्वेश्चंस को करते हैं। तो भाई मुझे तो सारे लड्डू लग रहे हैं <laughs> तो इसलिए पहले आप इन क्वेश्चंस को खुद कर लेना, फिर मेरे सॉल्यूशंस आप यहाँ पे देखना। तो one minus cos square theta ये कितना होगा, साइन स्क्वायर थीटा, ठीक बात। One plus cot square theta ये कितना होगा, cosec square theta. Sine square theta into cosec square theta ये कितना हो जाएगा, वन, दिस विल बी वन, ठीक बात हो गया। <laughs> मैं तो देखो सारे आसान लगेंगे ना। Second question, cosec square theta, cosec square theta को हम क्या लिखेंगे, one upon sine square theta, ठीक बात। ये साइन स्क्वायर थीटा इधर जाएगा, ऊपर जाएगा, तो ये हो जाएगा one upon one plus sine square theta, ठीक, plus sine square theta upon sine square theta plus one. अब दोनों को जोड़ेंगे क्योंकि डिनोमिनेटर सेम है, तो ऊपर भी क्या बन जाएगा, one plus sine square theta, इसकी वैल्यू भी क्या आ जाएगी, वन। आ गया होगा, दोनों क्वेश्चंस आ गए होंगे, दोनों क्वेश्चंस में ऐसा कुछ नहीं है कि नहीं आए। तो ये दो क्वेश्चन हमारे पास हो गए, ठीक जी। अब इन दो क्वेश्चंस के बाद आगे बात करता हूं मैं कि भाई आगे क्या है। Question number three, sec theta. देखो एक ध्यान रखो, सेक कोसेक थीटा में we are not comfortable, we are comfortable in sine and cos. तो सेक और कोसेक को हम साइन कॉस में चेंज करेंगे, है ना। तो जैसे ये है कोसेक सेक थीटा, इसे लिखा वन अपॉन कॉस थीटा, ये है साइन कोसेक थीटा, इसे लिखा वन अपॉन साइन थीटा। ये सुविधा मेरे पास है रब करके लिखने की। यहाँ एलसीएम लिया, मैं थोड़ा ऊपर लिख रहा हूँ यार यहाँ पे ना, एलसीएम लिया तो नीचे आया साइन थीटा कॉस थीटा, ऊपर आएगा sine theta cos theta, sine theta plus cos theta. तो ऊपर sine theta plus cos theta है तो ऊपर हो गया sine theta plus cos theta, और ये भी sine theta plus cos theta है तो sine theta plus cos theta का होल स्क्वायर, ठीक। अब ऊपर वाले को खोला तो sine square theta plus cos square theta plus two sine theta cos theta, है ना, upon sine theta cos theta. ये कितना हो गया जी, वन। ये कितना हो गया, वन। अब one upon sine theta cos theta that will be sec theta cosec theta, और टू अपॉन ये कट जाएगा तो टू बच जाएगा। बस इति सिद्धम लिख दो भाई, हैंस प्रूफ।
ठीक, चलिए इसको भी कर लेते हैं, फटाफट फोड़ देते हैं इसको। तो सेक अल्फा को लिखा वन अपॉन कॉस अल्फा, तो one plus one upon cos alpha, तो ये हो गया cos alpha plus one upon cos alpha, इसे टेन अल्फा लाना है हमें ना। इसी तरह इसको लिखा वन अपॉन साइन अल्फा, तो ये हो गया sine alpha plus one upon sine alpha, sine alpha ऊपर आ जाएगा। ये इससे उड़ा, ये इससे उड़ा, sine alpha upon cos alpha कितना आ गया, टेन अल्फा, हैंस प्रूव। तो मज़ा आया भाई आज, है ना। टेंथ की चीज़ें पढ़ी आज हमने वैसे ज़्यादातर, है ना। तो आज हमने sine theta, cos theta, tan theta, sec theta, cosec theta और कॉट थीटा Acute Angle के लिए क्या होता है, ये बातें हमने ट्रिग्नोमेट्रिक में सीख ली। तो आज लेक्चर में मज़ा आया है तो इसको यार खूब लाइक करो, खूब शेयर करो जितना शेयर कर सकते हो। तो आज के इस लेक्चर में इतना ही, बाकी की बातें मैं करूँगा आप लोगों से अपने नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you very much.